नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की प्रमुख खबरों को। Kosi Bagmati और गंडक नदी उफान पर लगातार हो रही बारिश और Nepal की तरफ से छोड़े जा रहे पानी की वजह से Kosi Bagmati और गंडक नदी उफान पर पहुंच गई है। बिहार के खगड़िया जिले में बाढ़ का प्रभाव भी लगातार जारी है। जिले के सात प्रखंड बाढ़ की चपेट में आ चुके हैं। Khagadia DM Alok Ranjan Ghosh लगातार बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में घूमकर बाढ़ प्रभावितों की समस्या सुन रहे हैं। साथ ही इनकी मदद के लिए तीन जगह पर community kitchen भी खोला गया है। बाढ़ प्रभावितों को सूखा राशन भी तैयार कर भेजा जा रहा है। अभी तक बाढ़ प्रभावितों के बीच polythene sheet का भी वितरण किया जा चुका है। हालांकि सरकार लगातार प्रभावित इलाकों पर नजर बनाए हुए है। वहीं राहत सामग्री का वितरण भी शुरू करवा दिया गया है। देश में पिछले चौबीस घंटे में आए सैंतालीस हजार से ज्यादा मामले। भारत में कोविड 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। हर बीते चौबीस घंटे के साथ पैंतालीस हजार से ज्यादा मामले दर्ज किए जा रहे हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में भारत में सैंतालीस हजार सात सौ तीन मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या चौदह लाख तिरासी हजार एक सौ संतावन पर पहुंच गई है, जिसमें से अब तक नौ लाख बावन हजार सात सौ चौवालीस मरीज ठीक हो चुके हैं और अपने घर वापस लौट चुके हैं। वहीं चार लाख छियानवे हजार नौ सौ अट्ठासी लोग इलाज अभी जारी है। इतना ही नहीं, स्वास्थ्य मंत्रालय ने बीते चौबीस घंटे में छह सौ चौवन लोगों की जान जाने की पुष्टि भी की है, जिस, जिसके बाद भारत में जान गंवाने वालों की संख्या तैंतीस हजार चार सौ पच्चीस पर पहुंच गई है। यानी कि देश में कोविड नाइन्टीन का रिकवरी दर तिरसठ दशमलव नौ दो फीसदी हो गया है। हालांकि मामलों का आकलन करने के लिए भारत में रिकॉर्ड तोड़ टेस्टिंग जारी है। रोजाना पांच लाख से ऊपर टेस्टिंग करवाई जा रही है। PatnaAIIMS में वैक्सीन परीक्षण के आए सकारात्मक परिणाम। बिहार में कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव ने सभी लोगों की परेशानी बढ़ा रखी है। वहीं PatnaAIIMS में जारी कोवैक्सीन के परीक्षण के सकारात्मक परिणाम देखने को मिले हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अगर सब कुछ ठीक रहा तो नवंबर महीने तक वैक्सीन के आने की संभावना जताई जा रही है। वहीं इस बाबत पटना के अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान के अधीक्षक डॉक्टर सी एम सिंह ने इस बात की आशंका जताई है। दरअसल संस्थान ने चालीस वॉलंटियर पर हो रहे पहले चरण के मानव परीक्षण के सकारात्मक नतीजे सामने आने की पुष्टि की है। जिन लोगों को प्रथम डोज दी गई है उन्हें दूसरी डोज देने की प्रक्रिया उनतीस जुलाई से शुरू की जाएगी। वैक्सीन का मानव शरीर पर साइड इफेक्ट शून्य है, यानी कि PatnaAIIMS में चालीस लोगों को एंटीजन के पहले डोज का कोई साइड इफेक्ट नहीं मिला है। बाढ़ की वजह से बीते चौबीस घंटे में आठ लोगों की गई जान। कोविड 19 के बेलगाम बढ़ रहे मामलों के बीच बाढ़ ने बिहार वासियों की परेशानी बढ़ा दी है। वहीं बीते चौबीस घंटे में बाढ़ की वजह से आठ लोगों की जान चली गई है, जिसकी पुष्टि आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री लक्ष्मेश्वर रॉय ने की है। लक्ष्मेश्वर रॉय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार ग्यारह जिले में बाढ़ की समस्या उत्पन्न हो गई है, जिसमें Sitamarhi, शिवहर, सुपौल, किशनगंज, दरभंगा, Muzaffarpur, गोपालगंज, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, खगड़िया और Saran जिले के तिरानवे प्रखंड प्रभावित है, जिनमें से कुल सात सौ पैंसठ प्रभावित पंचायतों की संख्या है। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी बताया है कि पिछले 24 घंटे में आठ लोगों की जान चली गई है, जिसमें दरभंगा के चार, पश्चिम चंपारण के चार लोगों का नाम शामिल है। बिहार वासियों को बाढ़ में राहत पहुंचाने के लिए एनडीआरएफ की टीम मुस्तैदी से कर रही है काम। बिहार राज्य में बाढ़ प्रभावित जिलों में एनडीआरएफ की 21 टीम राहत बचाव कार्य का काम कर रही है। मिली जानकारी के अनुसार वर्तमान समय में बिहार राज्य के 11 जिले में बाढ़ की परेशानी बढ़ गई है, जिसके बाद इन जिलों में नौवीं वाहिनी एनडीआरएफ टीम की तैनाती कर दी गई है, जिसके तहत एनडीआरएफ के कमांडेंट विजय सिन्हा ने बताया है कि अब तक एनडीआरएफ के हमारे बचाव कर्मी गोपालगंज, Saran, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, दरभंगा और सुपौल जिला में दिन रात लगाकर रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर छह से अधिक बाढ़ से लोगों को बचाने में लगे हुए हैं। इस साल बाढ़ राहत और बचाव के दौरान एनडीआरएफ की टीम के सामने दोहरी चुनौती है, जिसके तहत पहले उन्हें बाढ़ प्रभावितों को हर संभव मदद पहुंचानी होगी, साथ ही खुद को कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव से बचाकर भी रखना होगा। बिहार के आठ जिलों में मौसम विभाग ने बारिश के साथ आकाशीय बिजली गिरने की जताई संभावना। मौसम विभाग ने बिहार के आठ जिलों के लिए सतर्कता जारी कर दी है। मिली जानकारी के अनुसार Siwan, Saran, East Champaran, Buxar, Sitamarhi, Muzaffarpur, सहरसा, दरभंगा के लिए यह अधिसूचना जारी कर दी गई है। मौसम विभाग की माने तो इन जिलों में तेज आंधी और आकाशीय बिजली के साथ भारी बारिश होने की संभावना है। इतना ही नहीं, मौसम विभाग ने बारिश के दौरान सभी लोगों से घर में रहने की अपील की है। बिहार के सभी पीएचसी में करवाई जाएगी कोविड नाइन्टीन संक्रमण की जांच। बिहार के सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में एंटीजन किट उपलब्ध करा दी गई है। इसके साथ ही अब पीएचसी स्तर भी पूरी तरीके से कोविड 19 संक्रमण की जांच को शुरू करवाने वाली है, जिसके लिए हर दिन कोविड 19 संक्रमण जांच की क्षमता 5000 तक बढ़ाए जाने की उम्मीद है। इसके हो जाने से बिहार में हर दिन बीस हजार सैंपल की जांच का लक्ष्य प्राप्त हो जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्वास्थ्य विभाग को पिछली बैठक में हर दिन बीस हजार सैंपल की जांच करने का निर्देश दिया था। वहीं स्वास्थ्य विभाग के सचिव लोकेश कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि कोविड नाइन्टीन संक्रमण के लक्षण वाले कोई भी व्यक्ति पीएचसी पर जाकर अपनी निःशुल्क एंटीजन जांच करवा सकते हैं। होटल पाटलिपुत्र अब कोविड नाइन्टीन अस्पताल में होगा तब्दील। बिहार में लगातार कोविड नाइन्टीन के मामले में बढ़ोतरी देखी जा रही है। राजधानी पटना के हालात दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहे हैं। सरकारी अस्पतालों में इलाज के लिए बेड उपलब्ध नहीं है, जिसकी वजह से इलाज के लिए मरीजों को दर दर भटकना पड़ रहा है। ऐसी हालात को देखते हुए राज्य सरकार ने प्राइवेट अस्पतालों को भी कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए अधिकृत कर दिया है। वहीं अब वीरचंद्र पटेल पथ स्थित होटल पाटलिपुत्र अशोक को भी कोविड नाइन्टीन विशेष अस्पताल में तब्दील कर दिया गया है। आने वाले दो दिनों में यहाँ मरीजों की भर्ती कर उपचार की सुविधा उपलब्ध होने लगेगी। इसके अलावा प्रशासन ने तीन अन्य जगहों पर भी कोविड नाइन्टीन अस्पताल की शुरुआत करवा दी है। बाढ़ ने आम नागरिकों के साथ किसानों की परेशानी भी की दोगुनी। कोविड नाइन्टीन की वजह से रबी फसल को हुए नुकसान के बाद मानसून ने किसानों में आस जगाई थी, क्योंकि सालों बाद इतनी अच्छी बारिश हुई थी। किसानों ने जमकर धान रोपनी भी की और खेतों में फसल आने भी शुरू हो गए थे, जिसके बाद अब बाढ़ ने किसानों के आस पर पानी फेर दिया है। वैशाली जिले को छोड़कर तिरहुत और दरभंगा प्रखंड के जिलों में 30 से 40 फीसदी तक धान की फसल बह चुकी है। किसानों के साथ साथ विभागीय अधिकारियों का मानना है कि 40 से 50 फीसदी तक उत्पादन प्रभावित हो सकता है। किसानों ने आगे यह भी बताया है कि इस बार का बाढ़ अप्रत्याशित नहीं था, हालांकि अच्छी बारिश ने किसानों के बीच में अच्छी खेती की उम्मीद जगा दी थी। चुनावी साल में राजद ने पार्टी का चेहरा बदलने की मुहिम की शुरू। इस साल आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए राजद पार्टी के सामने खुद को साबित करने की चुनौती खड़ी है। राजद पार्टी के दफ्तर में इसी को ध्यान में रखते हुए कई सारे अहम बदलाव किए गए हैं। पार्टी के भवन का नवीनीकरण किया गया है, साथ ही दफ्तर के चारों तरफ हरियाली बढ़ाने पर भी खास ध्यान दिया गया है। इसके साथ ही डेढ़ साल से पार्टी का नया रंग रूप देने की कवायद अब पूरी होती दिखाई दे रही है। पहले राजद के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में जगदानंद सिंह की नियुक्ति की गई थी, उसके बाद एक के बाद एक कई परिवर्तन पार्टी में देखने को मिले। वहीं लालू प्रसाद यादव के चैम्बर के बाहर का नजारा भी बदला बदला नजर आ रहा है। मिली जानकारी के अनुसार लालू प्रसाद यादव के चैम्बर के बाहर अब नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का नाम शामिल कर दिया गया है। मदन मोहन झा सहित कई कांग्रेस नेताओं के खिलाफ मामला हुआ दर्ज। बिहार में कांग्रेस नेताओं की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार कांग्रेस नेताओं ने राजभवन जाकर राजस्थान के सियासी परिदृश्य में आए बदलाव को लेकर विरोध करने के कारण बिहार कांग्रेस अध्यक्ष मदन मोहन झा समेत कई नेताओं के खिलाफ मामला दर्ज करवा दिया गया है, जिसके प्रेमचंद्र मिश्रा, समीर सिंह, श्याम सुंदर सिंह, धीरज एमएलए राजेश राम, बंटी चौधरी समेत 35 नेताओं के नाम शामिल है। इतना ही नहीं, 10 से 15 अज्ञात लोगों के खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया है। सभी लोगों के खिलाफ सचिवालय थाना में मामला दर्ज करवा दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार नेताओं पर लॉकडाउन का पालन न करने और सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाने और प्रतिबंधित क्षेत्र में बिना अनुमति विरोध करने के मामले को दर्ज करवाया गया है। भागलपुर में लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराने के लिए पुलिस ने शुरू की विशेष मुहिम। पूरे बिहार में कोविड 19 के बेलगाम बढ़ रहे मामलों को देखते हुए लॉकडाउन लगाया गया है। वहीं पुलिस हर संभव कोशिश करके लॉकडाउन पूरी तरीके से प्रभावी हो और कोविड 19 संक्रमण को रोका जा सके, इसके लिए हर संभव प्रयास कर रही है। बिहार के भागलपुर स्मार्ट सिटी में कोविड 19 के इस माहौल में लॉकडाउन के नियमों का पालन करवाने के लिए जिला पुलिस लगातार चौक चौराहे पर लोगों की जांच कर रही है और बेवजह घूमने वालों से जुर्माने की वसूली भी कर रही है। इसके लिए पुलिस ने विशेष मुहिम की शुरुआत की है, जिसके तहत भागलपुर में सभी शहरी क्षेत्र और कई चौक चौराहे पर भारी मात्रा में पुलिस बल को मुस्तैद होकर काम करने के लिए लगा दिया गया है। इतना ही नहीं, चौक के आसपास के कई दुकान को भी बंद करवा दिया गया है। PatnaAIIMS में कोविड 19 प्रभावित नवजात पर रिसर्च है जारी। एम्स में चार दिन और पांच दिन के शिशुओं में कोविड 19 पॉजिटिव पाए जाने के बाद एम्स की टीम ने इस पर रिसर्च शुरू कर दिया है। बिहार में यह दोनों पहला मामला है जब इतने कम दिनों के शिशु में कोविड 19 संक्रमित पाया गया है। एम्स के शिशु विभाग के हेड डॉक्टर लोकेश तिवारी का बताना है कि मां के गर्भ से संक्रमण की संभावना बहुत ही कम रहती है। पैदा होने के बाद संपर्क में आने से दोनों संक्रमित हुए हैं। ज्यादा संभावना इसी की बन रही है। हालांकि पैदा होते ही संक्रमित होने पर फॉरेन टेस्ट में पॉजिटिव नहीं आता है। उम्मीद यही जताई जा रही है कि प्रसव के कुछ गंदगी शिशुओं के नाक और मुंह के बाहरी सरफेस में रह गई होगी। यही वजह है कि दोनों संक्रमित हो गए होंगे और अगर ऐसा हुआ है तो एसिम्टोमेटिक होंगे, यानी कि अगले टेस्ट में ये नेगेटिव आ जाएंगे। रैपिड जांच किट विकसित करने के लिए इजरायली टीम पहुंची भारत। भारत के साथ मिलकर कोविड 19 की जांच के लिए रैपिड जांच किट विकसित कर रही है। इजरायली अनुसंधानकर्ताओं की एक उच्च स्तरीय टीम भारत पहुंच गई है। यह टीम कोविड 19 संक्रमण का तेजी से पता लगाने के लिए विकसित की गई किट के अंतिम चरण का अनुसंधान करेगी। इजरायल के रक्षा एवं विदेश मंत्रालय ने इस बाबत एक बयान जारी करते हुए कहा था कि इजरायल और भारत के बीच इस अनूठे सहयोग के तहत इजरायली प्रतिनिधिमंडल 10 दिनों में हजारों नमूने एकत्र करेगा और कृत्रिम बुद्धिमत्ता के आधार पर कंप्यूटर प्रणाली का इस्तेमाल कर नमूनों का विश्लेषण करेगा। बयान में यह भी बताया गया है कि प्रतिनिधिमंडल भारत में अंतिम चरण का अनुसंधान करेंगे। विशेष विमान से दर्जनों उन्नत वेंटिलेटर भी भारत में पहुंचा दिया गया है। इस मुहिम को ऑपरेशन ब्रीथिंग स्पेस का नाम दिया गया है। पूर्व भारतीय ऑलराउंडर इरफान पठान ने ऋषभ पंत को लेकर कही अहम बात। भारतीय टीम के युवा विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत एक वक्त पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज एम एस धोनी के उत्तराधिकारी के रूप में पहचाने जा रहे थे। वहीं दूसरी तरफ विराट कोहली को ऋषभ पंत की जगह रिद्धिमान साहा ज्यादा पसंद आने लगे हैं। वहीं वनडे और टी में के राहुल विकेटकीपर की भूमिका अदा कर रहे हैं। पंत की स्थिति अब पूर्व ऑलराउंडर इरफान पठान ने भी बड़ा बयान दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि पंत को टीम प्रबंधन और कप्तान कोहली से काफी समर्थन मिला, लेकिन अब उनकी पीठ पर लात पड़ना जरूरी था। मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि ऋषभ पंत एक युवा खिलाड़ी है, लेकिन पिछले कुछ वक्त से उनके ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है। अब उनके ऊपर से मीडिया और लोगों का ध्यान हटा है तो पंत के लिए काफी अच्छा है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारतीय टीम में विकेटकीपर के तौर पर केएल राहुल, ऋषभ पंत और रिद्धिमान साहा में से कौन बेहतर है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की तमाम बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और साथ ही देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे नए यूट्यूब चैनल नॉन स्टॉप खबरें को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर मिल जाएगा। धन्यवाद।